नमस्कार दोस्तों स्वागतिया आपका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पे और आज फिर से आपको चनाब ब्रिज के ओपर में लेके आए हुए यह आप देख सकते हो यह बकल वाली साइड है और अभी यह देख सकते हो यहाँ पर बलास्ट पोडेक्शन का जो काम चल रहा था वो maximum complete हो चुका मैंने सोचा चलो अपने दोस्तों के साथ में फिर एक बार चनाब ब्रिज के ओपर में हम जाते हैं और आज बारिश का मोसम है यह आप देख सकते हो यहाँ पर आज मोसम थोड़ा खराब है यह पूरा पानी देख सकते हो नीचे आप और यह पा हो चुका है और इसके उपर में अभी जाली डालना कुछ बाकी है तो मैं अभी बकल से कोड़ी वली साइड में जा रहा हूं आपको पूरी पूरी इंफार्मेशन देने की कोशिश करूँगा जो दुनिया का सबसे उंचा रेलवे ब्रिज बंढ ना था वो maximum complete हो चुका है अभी सिर्फ और सिर्फ इसके उपर में ट्रे का काम चलेगा और जितनी वी जो ट्रेक्स बीचेगी वह भी आपको दिखाने की मैं कोशिश करूँगा अभी इसके उपर में ट्रेक्स का कोई भी काम नहीं लगा है यह आप पूरा देख सकते हो यहां पे पूरा का पूरा ब करता हूँ जो चनाब नदी है अभी उसके सेंटर में जा रहे हैं लोग यहां सुन सकते हो जो अवाज आ रही है भी यहां पर अंदर में कुछ काम चल रहा है तो अभी मैं फिर से आपको बता दू जो दुनिया का सबसे उंचा रेलवे बिर्ज हैं अभी उसके उपर खड़े तो दोस्तों अभी हम बकल से गोडी वाली साइड में जा रहे हैं आप सभी को पता है आप हर एक बंदे मेरी वीडियो देखते थे जो नहीं देखते हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे हम ऐसी ही जो भी डिवल्मेंट इंडिया में हो रही है उसके रिलेटिव रात में बांद के रखा है यह देख सकते हैं सेलेंडर के से बांद के रखे हुए बिल्कुल भी यहां पर काम दुनिया का सबसे उंचा रेल्वेड ब्रीज बंड तो रहा है वट काम थोड़ा इसमें उपर में थोड़ा से नहीं चल रहा है बाकी अच्छा है सिस्टम पू के कोशिश करता हूं जो ब्लास्ट पोडेक्शन इसके उपर में जाली कौन सी डलेगी वह जाली भी दिखाने की कोशिश करूँगा मैं आपको अब इसी साइड में o जाली के लिए कि कौन सी जाली जो इसके उपर में पड़ेगी और यह आप सामने देख सकते हैं जहां पर लगाया गया है जो भी बिजली ना गिर पाए बहुत ही सिस्टम से यहां पर पुरा किया जा रहा है आज बारिश थी थोड़ी इसलिए यहां पर बर्कस काम नहीं कर पा रहे हैं चलो आगे आपको दिखाने की कोशिश करते हैं हम लोग जाली कौन सी बिचेगी साथ से पहले मैं आपको फिर से बता दो कि जाली कौन सी इसके उपर में बिचेगी वो भी आपको मैं दिखाता हूं आगे जाके जितनी भी ग्रिटिक्स डलेंगी वो बकल से कोडी तक कि इसके उपर में डाली जाएगी चलो आगे आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ यह लाइट वा क्या बात है इस लाइट की लाइट उपर रसों को देख रही है चलो यहां पर बहुत ही अच्छे से काम हो रहा है को अभी हम्कोडी पहुंचने वाले कुछी मिंटों में कोडी में पहुंच जाएंगे बककल से कोडी जो जितना भी डिस्टेंस पढ़ता था अम-कम-कम भी तीन से चार घंटे लगते थे बकल से कोडी बायर रोड इस रास्ते से हम लोग जाते थे वट अभी हम साथ से आट मिन्ट में बकल से कोडी पॉइंट सकते हैं और यह आप देख सकते हो इस सामने जो ingredients रखी है यही इसकी वपर में जाली जो वह आप देख पा रहे होंगे यह सारी की सारी इसके वपर ही रखी जाएगी इसके size की बनी है तो बहुत ही fast यहां पे काम चल रहा है रेगुलर काम चल रहा है और हमें भी खुशी होती है भारत को इतना आगे लेके जा रहे हमारे जो माने परधान मंतरी जी ये वाली ग्रीटिंग्स जितनी विए ये ही डाली जाएगी कोड़ी से बकलता तो दोस्तो आज की मेरी आपको वीडियो अच्छी लगी कि खब ये जाएगी कोड़ा है